Hello everyone, welcome back to my cooking channel. तो आज हम बची हुई पूड़ियों से बनाएंगे कुछ मीठा हेल्दी नाश्ता। तो बड़े तो बड़े बच्चे भी इसे मांग के खाएंगे और ये वीडियो देखने के बाद आप पूड़ियों को ज़रूर बचा के रखेंगे। तो यहाँ मेरे पास कुछ बची हुई पूड़ियाँ हैं जो रात की पूड़ी हैं और अब इसको हम इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। इसके छोटे-छोटे से इस तरह से पीस कर लेना है। तो ये देखिए, ये वीडियो आज इसलिए भी स्पेशल है कि आप ताज़ी पूड़ियों को भी बना के और जो चूरमा वाले मोदक बनते हैं तो इसी प्रोसेस से आप चूरमा वाले मोदक भी बना सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, कुछ स्पेशल है और बहुत ही हेल्दी टेस्टी नाश्ता है, बहुत ही कम टाइम में बन जाता है। तो इस तरह से यहाँ मैंने ये सारी पूड़ियों को तोड़ लिया है और अब एक मिक्सर ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें सारी पूड़ियों को पलट के और इसका महीन पाउडर बना लेना है बिल्कुल। और ये यहाँ इस तरह से पूड़ियों वाला चूरमा का पाउडर रेडी है। और आगे की प्रोसेस के लिए मैंने यहाँ एक कढ़ाई लिया, इसमें कुछ और ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं ऐड होते, ना मिल्क पाउडर या मिल्क या मावा कुछ भी नहीं ऐड होता। सिर्फ मैंने ये आधा कप तक यहाँ शक्कर लिया है। पूड़ी की क्वांटिटी के हिसाब से शक्कर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी कप से मैंने यहाँ आधा कप तक पानी लिया है। शक्कर को घुलने तक गैस के फ्लेम को मीडियम करके और पानी और शक्कर को अच्छे से घुल जाने तक इसको पकने देंगे। और जैसे ही पानी में शक्कर अच्छे से घुल जाएगी, इस तरह से पकने लगेगी, तो जो हमने पाउडर बना के रखा था उसको ऐड करके इसको मिक्स कर लेना है। अगर कभी आपको लगता है कि पानी कम है तो आप यहाँ पानी ऐड कर सकते हैं या आप दूध भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल में है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहीं हम लगभग दो या तीन चम्मच तक बड़े चम्मच से देसी घी ऐड कर देंगे। पूड़ियों में वैसे भी घी या ऑयल होता ही है, तो यहाँ घी थोड़ा कम ही लगता है। और साथ ही यहाँ बारीक कटे हुए अब ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। और ये देखिए, ये हमारा गर्मा गर्म पूड़ियों का इतना झटपट नाश्ता रेडी है। और इसको खाने के बाद आपको सूजी, आटे और सारे हलवे जो हैं वो फेल होंगे। तो इस तरह से आप इतनी आसानी से कितनी भी सारी पूड़ियाँ बन जाएं तुरंत गायब हो जाएंगी। तो ये नाश्ता बनाएंगे तो सभी बड़े चाव से और मांग के खाएंगे। ये वीडियो देखने के बाद आप पूड़ियाँ ज़रूर बचा के रखेंगे। तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। I hope आज का वीडियो आप लोगों के लिए होपफुल रहा हो। Thank you for watching friends video. इसी तरह से मेरे सारे वीडियो आप ज़रूर देखिए।